आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बता रही हूँ जिससे आप अपने बालों को लंबा घना चमकदार बना सकते हैं। आज की रेमेडी इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि आपके बालों की ग्रोथ इतनी फास्ट कर देगी कि आप भी हैरान हो जाएंगे। प्रीमेच्योर ग्रे हेयर की समस्या है, कम उम्र में ही बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो जड़ से ही काले होंगे। नेचुरल तरीके से आप अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं, कोई भी केमिकल नहीं है। अभी हेयर फॉल की समस्या आम हो चुकी है, गंजापन आ रहा है तो नए बाल उगने शुरू होंगे, बालों में ड्राइनेस आ चुकी है, रूखापन आ गया है तो बाल इतने चमकदार हो जाएंगे कि आप भी हैरान हो जाएंगे। बालों की ग्रोथ रुक चुकी है तो बाल बहुत ही तेज़ी से बढ़ने शुरू हो जाएंगे। तो हाय एवरीवन, मैं हूँ लक्ष्मी, मेरे चैनल Laxmi's kitchen magic में आप सबका स्वागत है। Video अगर थोड़ी सी भी यूजफुल लगे तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में Share जरूर कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो चलिए देरी न करते हुए Video को शुरू करते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स गैस पर आपको कोई भी बर्तन चढ़ा देना है और इसमें डालेंगे एक से डेढ़ गिलास पानी। पानी आपको फ़िल्टर पानी लेना है, इस बात का ध्यान रखना है क्योंकि पानी भी अभी बहुत ही ज़्यादा दूषित हो चुका है, इससे भी हमारे बाल झड़ने लगे हैं, हेयर फॉल की समस्या होने लगी है। एक चम्मच इसमें methi Dana डालेंगे जिसे हम फेनुग्रीक सीड कहते हैं। नेक्स्ट आपको डालना है इसमें आंवला। ये ड्राई आंवला है मेरे पास, अगर आपके पास आंवले का पाउडर है तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दो चम्मच आपको चाहे तो आप ड्राई आंवला डाल सकते हैं या फिर आंवले का पाउडर डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे सिकाकाई। तो तीन से चार आपको सिकाकाई ऐड कर देनी है। आपको ये सब किसी भी पंसारी के दुकान में आसानी से मिल जाएगा। फ्रेंड्स ये दादी नानी के नुस्खे हैं। पहले हमारी दादी नानी जो होती थी इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करके अपने बालों को लंबा घना व मजबूत बनाती थी और सदियों से चला आ रहा है। आप इसको इस्तेमाल करिएगा, हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा। एक चम्मच अब इसमें डालेंगे कलौंजी, जिसे हम मंगरेल कहते हैं। और फ्रेंड्स ये आपके सफ़ेद बालों को जड़ से ही काला करेगा। तो एक बार इसे आपको अच्छे से मिक्स कर देना है। अब इसमें एक उबाल आपको आने देना है। तो देख सकते हैं एक उबाल आ गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच भर करके चाय की पत्ती। तो फ्रेंड्स ये वही चाय की पत्ती है जिससे हम लोग चाय बनाते हैं और ये हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसमें कैफीन होता है, ये सफ़ेद बालों को जड़ से ही काला करता है, बालों में चमक लाता है। इसमें मैंने ऐसे इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं जो बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। इस रेमेडी का इस्तेमाल बॉयज़ हो या फिर गर्ल्स हो, कोई भी कर सकता है, क्योंकि लड़कों के बाल भी बहुत ही ज़्यादा झड़ने लगे हैं, बालों में गंजापन आने लगा है। तो इस रेमेडी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से पकाने के बाद एक चीज़ हम इसमें और ऐड करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम इसको चार से पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे ताकि सभी चीज़ों का अर्क इसमें आ सके। आंवले का इस्तेमाल अपने बालों के लिए ज़रूर करें, चाहे आप कच्चा आंवले का यूज करें या फिर ड्राई कर सकते हैं, पाउडर के रूप में कर सकते हैं। यह आपके बालों को घनापन देता है, बालों में मजबूती लाता है, इंस्टेंट बालों को झड़ने से ही रोकता है। इसमें मैंने मेथी का यूज किया है जो कि हमारे बालों को सिल्की एंड स्मूथ बनाता है, बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है। गंजापन आ रहा है तो नए बाल उगाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है।
सिकाकाई का इस्तेमाल, सिकाकाई भी हमारे balon ko Lamba घना बनाता है। और देख सकते हैं फ्रेंड्स, पानी का कलर कितना ज़्यादा चेंज हो चुका है। और इसका इस्तेमाल आपको सही तरीके से करना है। अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल नहीं करती हैं तो इससे आपको फ़ायदा बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। कभी भी बालों में केमिकल वाले डाई का इस्तेमाल ना करें, इससे हमारे बाल डैमेज हो जाते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छे से पक चुका है, गैस को बंद कर देना है और इसे छान लेना है। तो देख सकते हैं मैंने इसको छान लिया है और अभी बहुत ही ज़्यादा गर्म है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात, आप कभी भी अपने बालों में गर्म चीज़ों का इस्तेमाल ना करें। बिल्कुल भी आपको गर्म चीज़ अपने बालों में नहीं लगाना है। इसको ठंडा होने दें, उसके बाद ही आपको अप्लाई करना है। इसकी खास बात यह है कि आप इसे स्टोर करके भी रख सकती हैं। आठ से दस दिन आप इसको स्टोर करें, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। एक आपको इसमें विटामिन ई की कैप्सूल डाल देनी है। ई वी वन फोर हंड्रेड की कैप्सूल है, आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। और ये हमारे बालों को नई जान देता है, बालों को झड़ने से रोकता है। इसी के कमी से हमारे बाल झड़ते हैं, डैमेज होते हैं। अगर विटामिन ई की कैप्सूल नहीं है आपके पास तो आप इसमें एक चम्मच एलोवेरा जेल भी डाल सकते हैं। बालों में ऑयल लगाने का समय नहीं है तो आप इसमें एक चम्मच कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं। और इसे लगाना कैसे है ये आपको बता देती हूँ। कितनी देर आप इसे लगा करके रख सकते हैं और वीक में आपको कितना दिन लगाना है ये भी आपके लिए जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले तो अगर आपके पास स्प्रे बॉटल है तो आप स्प्रे बॉटल में भर लीजिए, नहीं है तो कॉटन की सहायता से अपने स्केल पर लगाएं। मसाज ज़रूर करें जिससे ब्लड सर्कुलेशन तेज होता है, बालों की ग्रोथ बढ़ती है। और इसे एक दिन छुड़ा करके एक दिन अपने बालों में अप्लाई करना है। अगर आप इसमें ऑयल डालते हैं उसके बाद आप आधे घंटे के लिए लगा करके रख लें, नहीं तो आप नाइट में लगाएं, सुबह शैम्पू कर लें। ऑयल अगर आप इसमें नहीं डालते हैं तो आप इसे बिना शैम्पू के भी बालों को चाहे तो ऐसे ही धो सकते हैं नॉर्मल पानी से, कोई भी दिक्कत नहीं है। एक दिन बाद आपको एक दिन इसे लगानी है, उसके बाद नॉर्मल पानी से बालों को वॉश करना है। कुछ दिनों के इस्तेमाल से आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा, ये मैं गारंटी के साथ कहती हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बताएं। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कर दें। बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप देख पाएँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।